Namaskar Dosto, मैं हूं Dr. Amrish Khari, आपका अपने YouTube channel doctor Khari पर स्वागत करता हूं। आज की इस video में होम्योपैथी दवाई chininum arsenicosum के बारे में बात करेंगे। इस video में हम जानेंगे कि ये दवाई कहाँ यूज़ की जाती है, यानी किन बीमारी और किन सिम्टम्स में इसे हम पेशेंट को देते हैं। जानने के लिए video पूरा देखें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली हेल्थ रिलेटेड वीडियो से आप अपडेटेड रहें। दोस्तों, चिनिनम दवाई को शारीरिक थकावट या मानसिक थकावट में पेशेंट को दिया जाता है, कमजोरी में दिया जाता है। ये दवाई उन लोगों में असरदार रहती है जो जल्दी ही थक जाते हैं, मन से या तन से, यानी शरीर से। इसके अलावा ये दवाई एक जनरल टॉनिक के तौर पर काम करती है। मलेरिया में इसे हम पेशेंट को दे सकते हैं, न्यूरैल्जिया में इसे हम देते हैं, अस्थमा और डायरिया जैसी बीमारी में भी ये दवाई बहुत इफ़ेक्टिव रहती है। तो सबसे पहले हम इसके सिर के सिम्टम्स की बात करते हैं। पेशेंट फिजिकल या मेंटल एक्सरसाइज के कारण, यानी थकावट के कारण पेशेंट को सिर का दर्द होता है और उसमें पेशेंट को इरिटेशन बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है। इसके साथ ही थकावट होती है, बेचैनी होती है, सिर में भारीपन के साथ पेशेंट को चक्कर भी आते हैं। ऐसे सिर दर्द में अगर पेशेंट को चिनिनम दवाई दी जाए तो काफ़ी रिलीफ मिलता है। अब इसके पेट के सिम्टम्स की बात कर लेते हैं। पेशेंट को अगर हाइपर एसिडिटी हो, यानी एसिड ज़्यादा बनता हो, या डिक्रीज एसिड हो, यानी एसिड कम बनता हो, अल्टरेशन देखने को मिलती हो, अल्टरनेट होती हो, कभी पेशेंट को एसिडिटी ज़्यादा बन जाती हो या एसिड कम हो जाता हो, ऐसी कंडीशन में दवाई बहुत असरदार रहती है। जब पेशेंट सोने जाता है तो नोजिया, वोमिटिंग जैसे सिम्टम्स देखने को मिलते हैं, यानी मितली आती है या फिर उल्टी आती है पेशेंट को रात के समय। दोस्तों, अगर पेशेंट अंडे खाता है तो उसको डायरिया लगना शुरू हो जाता है। इसके अलावा अनराइप फूड खाने से पेशेंट को इंडाइजेशन की शिकायत आती है। गैस इतनी ज़्यादा बनती है कि पेशेंट को पेट का दर्द देखने को मिलता है। ऐसी कंडीशन में ये दवाई एसिडिटी को भी ठीक करती है, गैस को भी ठीक करती है और पेट दर्द में भी रिलीफ देती है। इंडाइजेशन में भी काफ़ी राहत देती है ये दवाई। इसके अलावा इसे हम पेशेंट को रियोमेटिज्म में भी दे सकते हैं, खासतौर पर क्रोनिक रियोमेटिज्म आरए के पेशेंट में तब दी जाती है जब पेशेंट को लंबे टाइम से रियोमेटिज्म हो, गठिया बाई का दर्द हो। लेकिन इसका एक अलग सिम्टम्स ये देखने को मिलता है कि पेशेंट को रियोमेटिज्म में दर्द तो होता है लेकिन स्वेलिंग नहीं आती है जॉइंट्स में, यानी जोड़ों में पेशेंट को दर्द बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है, सूजन नहीं आती है। ऐसी कंडीशन में पेशेंट को ये दवाई दी जाती है। फीवर के सिम्टम्स की बात करें तो मैंने आपको पहले ही बताया है कि ये दवाई मलेरिया में बहुत असरदार रहती है, ख़ासतौर पर जब इंटरमिटेंट हो, यानी रुक रुक कर बुखार आता हो। इसके साथ ही पेशेंट को बहुत ज़्यादा कमजोरी देखने को मिलती हो और प्यास भी पेशेंट को थोड़ी थोड़ी करके लगती हो। ऐसी कंडीशन में दवाई देने से मलेरिया ठीक होता है।
पेशेंट का टेम्परेचर कम होना शुरू हो जाता है। दोस्तों, पेशेंट को दर्द में हाथों पैरों में ठंडापन महसूस होता है और दर्द फटने जैसा देखने को मिलता है। कहीं भी किसी भी हिस्से में अगर पेशेंट को दर्द होता है तो फटने जैसी कंडीशन का होता है और हाथों पैरों में, घुटनों में ठंडापन देखने को मिलता है। ऐसी कंडीशन में चिनिनम दवाई पेशेंट को देनी चाहिए। लेकिन अगर आपको कोई भी इनमें से परेशानी है, एसिडिटी की शिकायत है, रियोमेटिज्म है या डायरिया लगता हो तो डॉक्टर की सलाह एक बार ज़रूर ले लें, क्योंकि ऐसे ही सिम्टम्स कुछ और दवाइयों में भी मिल सकते हैं। बिना डॉक्टर की सलाह के कोई भी होम्योपैथी दवाई नहीं खानी चाहिए। इस दवाई का खासतौर पर 30 ch और 200 ch में यूज़ किया जाता है, इसलिए एक बार अपने डॉक्टर से ज़रूर मिले, नहीं तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर हमसे संपर्क कर इलाज या सलाह ले सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करें। कमेंट सेक्शन में हमें बताएं कि हमारी वीडियोस आपको कैसी लगती हैं। Thank you.